गुद मॉर्निंग बच्चो वेलकम टू यूट्यूब चैनल ओफ एसार इंटरनेशनल रेजिदेशल स्कूल कुम्हारिया आज हम स्टूडी करने वाले हैं राउंडिंग ओफ तु दे नियरेस्ट टैन की दस के करीब हमारे पास कौन से नमबर मिलेंगे अगर हम एक नुमेरिकल लेते हैं कि 26 के नियरेस्ट 10 निकालना है कि कोई नमबर बताओ जो 26 के नियरेस्ट 10 आएगा देते हैं नमबर लाइन पर अगर 20 से बढ़ते तो ये 26 कहां लोकेट करेगा 21, 22, 23, 24, 25 and 26 ये जो नमबर है वो हमारा 26 रहेगा अब हमें ये चेक करना है कि 26 जो है वो 20 के करीब रहेगा या 30 के जादा करीब रहेगा 20 से 26 तक पहुंचने के लिए हमें कितने स्टेप चलने होंगे तो 26 जो है 30 के जादा करीब है तो वो नमबर जो इस दिये गए नमबर के जादा करीब होगा वो हमारा नियरेस्ट 10 रहेगा और 26 का नियरेस्ट 10 हमें क्या मिला है यहां 30 मिला है एक और एक्जामपल लेते हैं हम लेते हैं 44 44 का नियरेस्ट 10 निकालना हो तो हम वही प्रोसेस अप्लाई करेंगे यह 44 हमारा लोकेट होगा नमबर लाइन पर अब वही स्टेप हम चेक करेंगे कि 40 से 44 तक पहुँचने के लिए हमें कितने स्टेप चलने पड़ेंगे तो 44 का नियरेस्ट 10 निकालना होगा तो हमें क्या मिलेगा 40 मिलेगा इन एक्जामपल से हम यह कंक्लूड कर सकते हैं कि अगर हमें नियरेस्ट 10 निकालना हो तो 10 की डिजिट में चेंज आएगा या नहीं आएगा वो हमें देखना पड़ेगा वन्स वैल्यू को वन्स प्लेस वाली डिजिट को देखना होगा यह यहां हमारी वन्स प्लेस वाली जो डिजिट थी वो 6 है मेंज यह 5 यह 5 से बड़ी है तो हमें क्या करना है इस पूरे नंबर के जस्ट इसकम और 93 नहीं भाएगा तो हम यहां इसका नियरास टें किया लेंगे 30 लेंगे और यह 5 से छोटा है its'क उस डिजिट जो है फोर है जो वगिंज की पांच से झ्छोटी है तो इस डिजिट फरया सै पीस प्रिल आज HUBA मुझ ना कि 40 रहेगा clear ऐसे ही हम example लेते हैं कि हमें 53 का nearest 10 निकालना है तो इसकी unit जो यानि की once digit है वो check करेंगे वो 5 से छोटी है तो 5 से छोटी है हमें अब इसके पिछे वाला नंबर लेना है जो इसके पास है means 53 के पिछे कौन सा नंबर आएगा 50 आएगा तो हम 50 ले लेंगे इसका एक छोटा सा समझने वाला तरीका ये है कि 10 डिजिट के nearest निकालना है 10 के nearest निकालना है तो हम 10 वाली value को as it is रखेंगे अगर ये number 5 से छोटा है वन्स डिजिट वाला नंबर 5 से छोटा है तो उसको हम 0 बना देंगे और आगे 10 वाले number को as it is रखेंगे अगर ये आने वाला number unit यानि कि वन्स प्रेस value है वो अगर 5 से बड़ी है तो आगे वाले यानि कि 10 डिजिट में हम एक add कर देते हैं जोकी 6 बन जाएगा और 7 का हम 0 बना देते हैं ये एक समझने का छोटा सा method है प्रोसेस रही रहता है हमें ये चेक करना होता है कि जो वन्स डिजिट value है वो 5 से चोटी है या 5 है या 5 से बड़ी है 5 से चोटी रहेगी तो उसके पिछे वाला number जो 0 के करीब होगा means 53 है तो 0 आएगा तो किस में आएगा 0 इसके पिछे 50 में आएगा तो 50 हम ले लेंगी 7 है ये 5 से बड़ा है तो इसमें हम देखेंगे कि इसस आगे आने वाला number जो 00 आता है वो कौन सा होगा वो 60 होगा तो हम यहां 60 ले ले लेते हैं clear ये तो बात थी हमारी nearest 10 की अब बात करते हैं nearest 100 प्रोसेस हमारा वही रहेगा अगर हम एक नमबर लेते हैं 754 ये नमबर लेते हैं अब हमें किस के अराउंड चेक करना है 100 के अराउंड चेक करना है ये रेस्ट 100 तो उसमें हम क्या करेंगे once 10 100 का निकालना है तो 10 डिजिट की value हम चेक करेंगे 10 प्लेस वाली value ठीक है ये हमारी value क्या है 5 है प्रोसेस यही रहेगा सिर्फ हमें यह चेक करना है कि अब 10s place value जो है वो 5 से बड़ी है 5 से छोटी है या 5 है 5 या 5 से बड़ी हो तो हम आगे वाले नंबर में एक add कर देते हैं तो यह हमारा नंबर क्या रहेगा यहां 8 आ जाएगा और बाकी पिछे वाले नंबर को 0 बना देंगे यह समझने वाला मेथड था प्रोसेस वही है एक्चुल में कि 754 यानि कि 10s place value 5 या 5 से बड़ी है तो 5 754 के आगे जो नंबर आएगा 100 पर जो 0 के करीब होगा वो क्या होग 800 आएगा 800 से पहले यहां 100 में कभी 0 नहीं आएगी ठीक है एक नंबर और लेते हैं 324 अब फिर वही प्रोसेस की यह 10s value है वह हमारी 5 से चोटी है 5 से चोटी है तो 324 से पहले वाला नंबर जो 0 के करीब होगा वो क्या होगा 300 रहेगा प्रोसेस क्या होगा प्रोसेस तो यही होगा और समझनी वाला मैथड क्या होगा वो यह रहेगा कि अगर यह 5 से चोटी वैल्यू रहेगी तो 100 वैल्यू एज रहेगी और जो पिछे वाले ने 1s और 10s वैल्यू जीरो बन चाहेगी क्लियर आज के लिए बस इतना ही थैंक्यू